जय हिंद। IOCL Indian Oil Corporation Limited. तो फ्रेंड जैसा कि मैंने बताया था भाई, IOCL pipeline division में एग्ज़ाम डेट को लेकर या फिर इसके एडमिट कार्ड को लेकर कोई भी छोटा से छोटा अपडेट इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर आता है तो उसकी अपडेट जो है मैं आपको टाइम से दे दूंगा। तो फ्रेंड्स फाइनली जो है डिपार्टमेंट ने अपने ऑफिशियल वेबसाइट पर जो है IOCL के यहाँ पर जो एग्ज़ाम होने वाला है अभी पाइपलाइन डिवीज़न का, उसके एडमिट कार्ड को आउट कर दिया है, पब्लिश कर दिया है। तो भाई किस तरह से आपको डाउनलोड करना है, क्या क्या इसमें चीज़ें हैं, तो सारा कुछ मैं आपको क्लियर करूंगा, वीडियो के साथ पूरा बने रहिएगा। तो अभी जो मैं IOCL Indian Oil Corporation Limited pipeline division के ऑफिशियल वेबसाइट पर हूँ। अब यहाँ पर मैं जाऊँगा भाई, इसमें लिखा है भाई recruitment for filling non executive vacancies in pipeline division advertisement number PLHR ESTB recruitment 2022। अब यहाँ पर मैं इसको क्लिक करूँगा। जैसे ही भाई मैं यहाँ पर इसको क्लिक करता हूँ, मैं इसके नेक्स्ट पेज पर जाऊँगा। यहाँ पर आप देख सकते हो भाई इसमें ये सारा कुछ बताया गया था कि भाई ये है इसका रजिस्ट्रेशन, जो यहाँ पर एप्लीकेशन की डेट थी, एप्लीकेशन कब तक यहाँ पर लास्ट डेट इसकी रखी गई थी, कब इसका जो है एडमिट कार्ड डाउनलोड होगा। तो अभी मैं आपको एक क्लियर कर देता हूँ, ये जो एडमिट कार्ड है ये 27 अक्टूबर 2022 का इसमें डेट बताया गया था, ठीक है। अब यहाँ पर जो है आप देख सकते हो ये लास्ट डेट, ये प्रिंट आउट एप्लीकेशन की है, तो ये सारा कुछ। अब आपको एडमिट कार्ड भाई किस तरह से डाउनलोड करना है तो आप देख सकते हो यहीं से आपको अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड करना होगा, ठीक है। अब जो भी स्टूडेंट देखो, पहले तो आपको क्या करना है कि अपने मेल आईडी पर आपको जाना है, वहाँ से जिसका रजिस्ट्रेशन जब आपने किया था तो आपके पास एक रजिस्ट्रेशन नंबर आया होगा, ठीक है। उस रजिस्ट्रेशन नंबर को यहाँ पर आप, आपको फिल करना है। अगर आपको नहीं पता है तो भाई क्लियरली आप यहाँ पर फॉरगेट पासवर्ड पर जाओगे, यहाँ पर क्लिक करोगे, ठीक है। फॉरगेट पासवर्ड पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप रजिस्ट्रेशन नंबर डालोगे, ठीक है। उसके बाद अपना डेट ऑफ बर्थ डालोगे, रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर डालोगे और सबमिट करोगे तो आपको पासवर्ड भी यहाँ से मिल जाएगा, अगर जिन स्टूडेंटों के पास पासवर्ड नहीं आया है उनके लिए, ठीक है। अब यहाँ पर वापस मैं उसी पेज पर आता हूँ भाई, then यहाँ पर चीज़ें क्लियर करता हूँ। यहाँ पर आपको जो अपना एप्लीकेशन नंबर है, ठीक है, ये रजिस्ट्रेशन नंबर है। अब यहाँ पर आपको किस तरह से इस पर जाना है, एप्लीकेशन नंबर किस तरह से आपको पता करना है, तो उसका भी मैं आपको बता देता हूँ। तो लेकर चलता हूँ मैं इसकी मेल आईडी पर, ठीक। तो फ्रेंड्स मैं आपको एक एक चीज़ क्लियर करूँगा भाई, टेंशन लेने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। अब यहाँ पर जो है मैं अपने मेल आईडी पर आ गया हूँ। अब यहाँ पर जो आपको सर्च करना है वो करना है PLrecruit@indianoil.in। ये आपको यहाँ पर जो है सर्च करना है। क्या करना है भाई, PLrecruit@indianoil.in। जैसे ही आप इस पर सर्च करोगे, आप इसको देख लीजिए एक बार ध्यान से, PLrecruit@indianoil.in। इसको सर्च करने के बाद आपका फर्स्ट जो है यहाँ पर ओपन होगा। ये जो है यहाँ पर आपने जब रजिस्ट्रेशन किया था तो जितने भी डिपार्टमेंट की तरफ से आपको मेल भेजे गए थे उन मेल को आप ओपन करके देख लीजिएगा। इन मेल पे जैसे ही आप ओपन करोगे तो भाई आपको अपना जो है रजिस्ट्रेशन नंबर या एप्लीकेशन नंबर जो है मिल जाएगा। तो उसी एप्लीकेशन नंबर को आपको कॉपी करना है। Then उसके बाद आपको मैं लेकर चलता हूँ उसी पेज पर।
फ्रेंड्स उस कॉपी की हुए रजिस्ट्रेशन नंबर या एप्लीकेशन नंबर को आपको यहाँ पर पेस्ट करना है जो रजिस्ट्रेशन नंबर करके दिखाया गया है। उसके बाद भाई पासवर्ड को आप मैंने बता दिया, यहाँ पर आप फॉरगेट पासवर्ड कर सकते हो अगर आपको अपना पासवर्ड नहीं पता है तो, ठीक है। फॉरगेट पासवर्ड करने के बाद जब आप यहाँ पर ए, आपका मोबाइल नंबर और मेल आईडी मांगेगा, वो देने के बाद जब आप यहाँ पर सबमिट करोगे तो आपको अगेन जो है डिपार्टमेंट फिर से एक नया पासवर्ड भेज देगा, ठीक है। डेट ऑफ बर्थ आपको लिखना है, कैप्चर लिखना है, देन यहाँ पर आप जैसे ही कैप्चर लिखने के बाद लॉगिन करोगे
पर आप देख सकते हो भाई ये जो है ये पाइपलाइन डिवीजन का एडमिट कार्ड है। यहाँ पर जो स्टूडेंट ने अप्लाई किया था वो गुजरात में अप्लाई किया था। अब यहाँ पर आपका रजिस्ट्रेशन नंबर दिया होगा भाई, रोल नंबर दिया होगा, कैंडिडेट का नाम दिया होगा, कैटेगरी दी होगी, आपका जो एग्जाम रिटन टेस्ट का जो टाइम है भाई छः यहाँ पर नवंबर 2022 संडे के दिन जो है आपका यहाँ पर एग्जाम रखा गया है, वो टाइम दिया होगा, ठीक है। उसके बाद किस पोस्ट के लिए अप्लाई किया है, रिपोर्टिंग टाइम आठ बजे सुबह से आपका दिया होगा, ठीक है। आपका जो है यहाँ पर एग्जाम डेढ़ घंटे चलेगा, दस बजे से साढ़े ग्यारह बजे तक, ठीक है। अब यहाँ पर आप देख सकते हो सारा कुछ आपका भाई यहाँ पर फोटो सिग्नेचर वगैरह ये सारा कुछ दिया होगा, नीचे बेसिक इंस्ट्रक्शन दिए होंगे। देखो इंस्ट्रक्शन नॉर्मली होते हैं भाई लगभग हर एग्जाम में, बस यहाँ पर एक चेंजेस है कि भाई आपको अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स लेकर जाना है, ठीक है। कोई भी आपको यहाँ पर अपना डॉक्यूमेंट घर पर नहीं छोड़ना है, सारे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स लेकर आपको जाना है, क्योंकि अगेन आप जानते हो भाई IOCL अपना जो है रिजल्ट को तुरंत पब्लिश कर देता है, तो लगभग उस दिन या नेक्स्ट डे आपका जो है यहाँ पर रिजल्ट इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर पब्लिश किया जाएगा। और यदि आप यहाँ पर भाई सिलेक्ट हो जाते हो तो आपको एसपीपीटी टेस्ट के लिए यहाँ पर बुलाया जाएगा, ठीक है। तो आपको अपने डॉक्यूमेंट्स सारे लेकर जाना है, ठीक है। उसके बाद ये नॉर्मली भाई यहाँ पर कोई भी आप इलेक्ट्रॉनिक गैजेट लेकर नहीं जाओगे, आधार कार्ड पैन कार्ड तो आपको लेकर जाना ही है, ठीक है। कोविड गाइडलाइंस का पालन करना है आपको। यहाँ पर जो रिटन टेस्ट के लिए टाइम है वो यहाँ पर नब्बे मिनट दिया जाएगा, ठीक है। तो ये सारा कुछ यहाँ पर क्लियर किया है। चार एमसीक्यू आपके यहाँ पर ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आएंगे जिसके चार ऑप्शन रहेंगे, ठीक है। यहाँ पर और बाकी वो चीज़ें हैं कि भाई यहाँ पर आपको कोविड गाइडलाइंस का पालन करना है, कोई भी यहाँ पर जो है आपको हरकत नहीं करनी है एग्जाम सेंटर के बाहर, ठीक है। तो ये सारे बेसिक इंस्ट्रक्शन है जो हर लगभग एग्जाम में दिए जाते हैं यहाँ पर। बस आपको एक चीज़ यहाँ पर अलग से ये ध्यान रखना है कि भाई आपको अपने जो है ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स जो है लेकर जाना है, ताकि अगर आपका कोई यहाँ पर सिलेक्शन हो जाता है भाई तो वहाँ पर डिपार्टमेंट को आपको वहाँ पर दिखाना पड़े, ठीक है। नहीं तो फिर आपको अगेन वापस आना पड़ेगा। तो भाई इसके रिजल्ट की भी आपको अपडेट मिलती रहेगी, ठीक है। तो ये जो चीज़ें मैंने क्लियर करना था अभी एडमिट कार्ड को लेकर सारी आपको जो है यहाँ पर जानकारी दी दी। अभी कुछ स्टूडेंट हैं भाई जिनका एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं हो रहा है, तो वो भी वेट करें, सबका एडमिट कार्ड जो है यहाँ पर धीरे धीरे जो है यहाँ पर डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। जितने भी स्टूडेंट हैं भाई सबका हो जाएगा, क्योंकि सबके एडमिट कार्ड को ऑफिशियली यहाँ पर जो है अपडेट किया जाएगा, है ना।
फ्रेंड्स आई होप आपको चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। भाई एक वीडियो और लेकर आऊँगा मैं, जैसे ही इसका रिजल्ट आएगा इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर वैसे ही मैं आपको जो है यहाँ पर अपना अपडेट जारी कर दूंगा। एक तो भाई चैनल के साथ आप बने ज़रूर रहना, ताकि IOCL पाइपलाइन डिवीजन की कोई भी छोटी से छोटी अपडेट जो है भाई आपको मैं क्लियर कर सकूं, ठीक है। इसका रिजल्ट ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, जैसे ही आप यहां पर भाई एग्ज़ाम दे के आओगे, ठीक है, या तो उसी शाम को आपको लिस्ट जारी कर दी जाएगी डिपार्टमेंट की तरफ से, या फिर आपके अगले दिन जो है यहाँ पर रिजल्ट का अपडेट आपको दे दिया जाएगा, ठीक है। तो उसके लिए भी भाई चैनल के साथ बने जरूर रहना, क्या इसकी सारी कुछ प्रोसेस होती है मैं आपको सारा कुछ क्लियर करूँगा, ठीक है। अभी जो अपडेट मैंने आपको दिया भाई, एडमिट कार्ड आपका डाउनलोड हो गया है, सारा कुछ क्लियर हो गया है, आप अपनी प्रिपरेशन कीजिए और एग्जाम देकर आइए, ठीक है। बाकी मिलते हैं किसी नेक्स्ट जॉब की नेक्स्ट अपडेट के साथ। जय हिंद।